नमस्कार, मैं हूं मेघा सिंह और आप सभी का स्वागत है SPN9news में। sonia gandhi की मुश्किलें एक बार फिर से बढ़ने वाली है। दरअसल देखा जा रहा है कि नेशनल हेराल्ड केस में जो है ED का सिकंजा फिर से sonia gandhi पर कसता हुआ दिखाई दे रहा है। इससे पहले मनी लॉन्ड्रिंग के केस में ED ने समन भेजा था sonia gandhi को और पूछताछ के लिए 8 जून को बुलाया था, लेकिन इससे पहले sonia gandhi जो है वो कोरोना पॉजिटिव हो गई और 3 हफ्तों का वक्त जो है उन्होंने ED से मांगा था और अब 23 जून को फिर से पेशी के लिए ED ने एक नया समन जो है वो sonia gandhi को फिर से भेजा है और अब कहा जा रहा है कि sonia gandhi को 23 जून को जो है ED के सामने पेश होना पड़ेगा। जिस तरह से मनी लॉन्ड्रिंग का केस है ED लगातार छानबीन कर रही है, उसके बाद कहा जा रहा है कि sonia gandhi समेत कांग्रेस के कई बड़े नेता इसमें शामिल है और जिसकी छानबीन में जो है ED लग चुकी है। वहीं दूसरी तरफ rahul gandhi को भी ED की तरफ से समन भेजा गया है और 13 जून को जो है rahul gandhi भी ED के सामने पेश हो सकते हैं और लगातार जो है ED की तरफ से मनी लॉन्ड्रिंग केस में sonia gandhi और rahul gandhi के ऊपर सिकंजा कसता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन इस चीज से नाराज चल रहे हैं कांग्रेस पार्टी के कई नेता और कहा जा रहा है कि बीजेपी जो है ED और सीबीआई के जरिए जो है कांग्रेस पार्टी से अपना बदला ले रही है। यहां पर आपको बता दें कि, अ, सचिन पायलट जो है उन्होंने भी इस तरह के बयान दिए हैं। उनका कहना है कि बीजेपी आज जो है ED और सीबीआई का गलत तरीके से उपयोग कर रही है और जानबूझकर जो है sonia gandhi और rahul gandhi को यहां पर फंसाने की साजिश जो है वो बीजेपी कर रही है। लेकिन जिस तरह से ED लगातार जो है मनी लॉन्ड्रिंग केस में sonia gandhi और rahul gandhi के ऊपर कार्रवाई करते हुए नजर आ रही है, अब देखना यह है कि जब sonia gandhi 23 जून को ED के सामने पेश होती है तो क्या उनके, अ, जो जिस तरह से उनके ऊपर कार्रवाई की जा रही है, जिस तरह से sonia gandhi से पूछताछ की जाएगी, क्या उनके खिलाफ कोई सबूत मिलेंगे और अगर मिलता है तो फिर sonia gandhi के ऊपर कोई कार्रवाई होगी, ये भी देखने वाली बात होगी। क्योंकि फिलहाल अभी ED की, अ, मु-, यह ED की वजह से जो है कांग्रेस पार्टी की मुश्किलें जो है वो नहीं थम रही है और कहीं ना कहीं इसकी, इसके लिए जिम्मेदार जो है वो बीजेपी को ठहराया जा रहा है। चलिए फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। आगे की खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।